आवाज तेलंगना तक पहुँचनी चाहिए भारत माता की भारत माता की आज की विजय अईतिहासिक है अभुद्पुर्व है आज सबका साथ सबका विकास की भावना जीती है आज विक्सिद भारत के आहवान की जीत होई है आज आत्म निर्भर भारत के संकल्प की जीत होई है आज बन्चितों को वरियता के विचार की जीत होई है आज भारत के विकास के लिए राज्जों का विकास इस सोच की जीत होई है आज इमानदारी पारदर्शिता और सूचासन की जीत होई है मैं इस मंच से सभी मतदाताओं को आजर पुर्वक नमन करता हूँ मत्यपदेश, राजस्थान और चत्थिसगड के लोगों ने भाजपा पर भरपूर्श नेह दिखाया है तेलंगना में भी बीजेपी के प्रती समर्थन लगातार बढ़ रहा है ये हम सभी का सवभाग्य है जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है विश्वास मिलता है तो मैं व्यक्तिगत रुप से वनुभाव करता हूँ कि मेरी जिम्मेदारी और अधिक बढ़ जाती है आज भी मेरे मन में यही भाव है मैं अपनी माताओं बेहनों बेटियों के सामने मैं अपने युवा साथियों के सामने मैं अपने किसान भाई बेहनों के सामने उन्होंने जो निर्णे किया है जो बढ़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नत्मस्तक हूँ इस चुनाओं में बेश को जातियों में बाटने की बहुत कोशिश हुई लेकिन मैं लगाता कह रहा था कि मेरे लिए बेश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ति हमारी युवा शक्ति हमारे किसान और हमारे गरीब परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही देश ससक्त होने वाला है आज बड़ी संख्या में हमारे ओबीसी साती इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संख्या में हमारे आदिवासी साती इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनावों में इन चारो जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोड मैप को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वन्चित के मन में भावना है कि चुनाओं वो खुद जीता है आज हर किसान यही कहता है यह चुनाओं हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बेन यह सोच कर खुछ है कि उसने जीसे वोट दिया वो विजय उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोट मेरे विजय का कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला हर युवा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विख्सित राष्ट देखना चाहता है साथियों मैं आज विशेश रुप से देश की नारी शक्ति का अभिनंदन करूंगा रेलियों में मैं अक्सर कहता था कि इन चुनावों में नारी शक्ति ये ठान कर निकली है कि भाजपा का पर्चम लहराएगी और जब देश की नारी शक्ति किसी का सुरक्षा कवच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुक्सान नहीं पहुचा सकते आज नारी शक्ति वन्दन अधिनियम ने देश की माताओ बेहनों बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपास सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नहीं बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साप साप लगता है कि बीजेपी ही नारी गरिमा, नारी सम्मान, नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्षों में भाजपाने, उन्तक, टॉइलेट, बिजली, गैस, नल से जल, बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुंचाने के लिए कितनी इमानदारी से काम किया है आज वो देख रही है कि कैसे बीजेपी, घर, परिवार में, समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढाने के लिए उन्हें रोजगार, स्वरोजगार के नए अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास, बीजेपी के विकास मॉडेल का एक महत्व पूर्स्तंब भी है और इसलिए इन चुनावों में महलाओं ने, बहनों बेटियों ने एक प्रकार से भाजपका के विजे की पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपुर आशिरवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्नता से देश की हर बहन, बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाइदा बीजेपी ने किये हैं वो शत्त प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों चुणाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है देश का जुआ सिर्फ पर सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युवाओं के खिलाब काम किया हैं वो सरकारे सत्ता से बहार हुई हैं चाहे राजस्तान हो बैटे दल बैटेश का युवा ये जानता है कि बीजेपी की सरकार युवा हितेसी होती हैं युवाओं के लिए नए आउसर बनाने वाली होती है साथियों आदेश का आदिवासी समाज भी अब खुल कर अपनी बात रख रहा है ये वो आदिवासी समाज है जो कॉंग्रेस की नीतियों की वज़़ से साथ दसक तक पीछे रहा जिसे आउसर नहीं दिये गए इनकी जनसेंगे आज दस करोड के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव परणामा में भी ये देखा है जिस कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने MP 36 गड़ और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आदिवासी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया है आदिवासी समाज आज विकास के लिए आकांग्षी है और उन्हें बरोसा है किस आकांग्षा को सिर्फ और सिरफ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनो मैं आज हर राज्य के भाजपा कायर करताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसंशा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पन अतुनिय है डबल इंजिन सरकार का मेसेज आपने पूरी मांदारी से जन जन तक पहुँचाया इसी का परणाम आज हमें मिल रहा है हमारे राष्टिय देख्ष्य नद्दाजी जिस प्रकार अपनी नीती रणदीती को अमल में लाए ये विजय उसका भी परणाम है और चुनाव के तर्वियान उनके परिवार में एक दुखत घटना घटी लेकिन उसके बावजुद भी नद्दाजी भारतिय जनता पार्टि के काहर करता के रूप में दिन रात ढटे रहे राज नीती के इतने वर्षों में मैं हमेशा भविश्यमानियों से दूर रहा मैं कभी बादे बादे और बड़ी बड़ी गोजना नहीं करता हूँ इतने साल हो गए कभी नहीं करता हूँ लेकिन इस बार चुनाओं में मैंने अपना ये नियम भी तोड़ा था मैंने राजस्तान में मावजी महराज को प्रणाम करते हुए उनी की धर्ती पर ये भविश्वानी की थी कि राजस्थान में कॉंग्रेस सरकार लोट करके नहीं आएगी मैं भविश्वेत्ता नहीं हूँ लेकिन मेरा राजस्थान के लोगों पर भरोसा था वहां की जनता पर भरोसा था और आज हम नतीजे देख रहे हैं मत्य प्रदेश ने भी हमें फिर दिखाया है कि भाजपा के सेवा भाव का कोई विकल्प नहीं है दो दसक से वहां भाजपा की सरकार है और इतने वर्षों के बाद भी भाजपा पर भरोसा लगातार मजबूती हो रहा है 36 गड़ के परिवार जनों को तो मैं जब मैं वहाँ चुनाव सभाव में गया तो मैं खुदी पहली सभा में 36 गड़ के चुनाव की पहली सभा में मैंने खुद कहा था मैं आप से कुछ मांगने नहीं आया हूँ मैं तो आपको 3 डिसंबर के बाद सरकार बनेगी तो सपत समारों में निमंतरन देने के लिए आया 36 गड़ के परणाम से साभ है कि हर परिजन ने उस बात को स्विकार किया है मैं तेलंगरा की जनता और तेलंगरा के भाजपा कायर करता हूँ का विशेस आभार व्यक्त करता हूँ हर चुनाव में तेलंगरा में भाजपा का गराप लगातार बढ़ रहा है मैं तेलंगरा के लोगों को ए विश्वाद दिलाता हूँ कि बीजेपी आपकी सेवा में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी भारतिये जनतापाटी तेलंगरा अभीवृत्ती कोसम एल्ला पुडुपनी चेंस्तुने उटुंडी सीमित नहीं रहेगी इन परणामों की गुण्ज दूर तक जाएगी पूरी दुनिया में इन चुनाव परणामों की गुण्ज सुनाई देगी ये चुनाव परणाम भारत के विकास पर भरोसा दुनिया के भरोसे को और मजबुती देगा ये चुनाव परणाम दुनिया भर के निवशकों को भी नया विश्वास देगा भरोसा ये कि आज आजी के अमरितकाल में विक्सीत भारत का जो संकल्प हमने लिया है उसे जनता जनारदन का लगातार आशिरवाद मिल रहा है आज दुनिया देख रही है कि भारत का लोकतंत्र और भारत का वोटर दोनों कितने परिपक्व हैं कितने मैच्चोर है आज दुनिया देख रही है कि भारत की जनता पूर्ण बहुमत के लिए स्थीर सरकार के लिए सोच समझ करके वोट कर रही है साथियों भाजपाने सेवा और सुशासन की राजनीति का नया मोडल देश के सामने प्रस्तूत किया है हमारी नीति और निर्णों के मूल में सिर्फ पर सिर्फ देश है देश वासी है भारत माता की जय यही हमारा मन्त है इसलिए भाजपास सरकारे सिर्फ नीतिया नहीं बनाती बलकि हर हकदार हर लाभारती तक वो पहुँचे ये भी सुनिस्चित करती है भाजपा परफॉर्मेंस और डिलिवरी की राजनीति देश के सामने हकीकत बन करके लेकर के आई है भारत का मद्दाता जानता है कि स्वार्थ क्या है जनहीत और राष्टहीत क्या है दूद का और पानी का भेज देश जानता है जैसे तैसे जीतने के लिए हवाई हवाई बाते करना और लोब लालच की गोचनाई करना कि मतदाता पसंद नहीं करता मतदाता को उसका जीवन बहतर करने के लिए एक स्पष्ट रोड मैप चाहिए एक विश्वस्वस्वित्य चाहिए एक भरोसा चाहिए भारत का वोटर ये जानता है कि जब भारत आगे बढ़ता है तो राज्य आगे बढ़ता है हर परिवार का जीवन बहतर होता है इसलिए वो बीजेपी को चुन रहा है लगातार चुन रहा है और कुछ लोग तो कह रहे है कि आज की इस हैट्रिक ने 24 की हैट्रिक की गारंटी दे दी है साथियो आज के जनादेश ने ये भी साबित किया है कि ब्रश्टाचार तुस्टिकरन और परिवार बात को लेकर देश के भीतर देश के हरनागरिक के दिल में जीरो टॉलरंस बन रही है आज देश को लगता है कि इन तीन बुराईयों को खत्म करने में अगर कोई प्रभावी है तो वो भाजपा ही है भाजपा की केंद्र सरकार ने देश में ब्रस्टा चार के विर्द जो अभ्यान छेड़ रखा है उसको भारी जन समर्थन मिल रहा है ये उन्दलों उन्नेताओं को वोटर की साप साप चेतावनी है जो ब्रस्टा चारियों के साथ खड़े होने में जराबी शर्मन वह नहीं करते हैं उन्हों लोगों को देश की जनता ने आज साप साप संदेश दे दिया है और ऐसे लोग जो बांती बांती के तरकों से ब्रस्टा चारियों को कबच देते हैं कबरब करने की कोशिश करते हैं ऐसे लोग जो ब्रस्टा चार पर कड़ा प्रहा करने वाली जाँच एजन्सियों को बदनाम करने में दिनराज जुटे हुए है बेसमझने ये चुनाव नतीजे ब्रस्टा चार के खिलाब लड़ाई का भी जन समर्थन है ये चुनाव नतीजे कॉंगरेश और उसके गमन या गटबंदन के लिए भी बहुत बड़ा सबक है सबक ये है कि सिर्फ कुछ परिवारवादियों के मंच पर एक साथ आजाने से फोटो कितनी अच्छी निकल जाए देश का भरोसा नहीं जीता जाता देश की जनता का दिल जितने के लिए राष्ट सेवा का जज़बा होना चाहिए और गमन या गटबंदन में रती भर भी वो नजर नहीं आता है गाली गलोच निराशा नगेटिविटी एक गमन्डिया गटबंदन को मेडिया की हेडलाइन जरूर दे सकती है लेकिन जनता के दिल में स्थान नहीं दिला सकती है साथियों आज के ये नतीजे उन ताकतों को भी चेतावनी है जो प्रगती और जनकल्यान की राजनीती के खिलाब खड़े रहते हैं जब भी विकास होता है कॉंग्रेस और उसके साथ ही विरोध करते हैं जब हम मंदे भारत ट्रेन लॉंच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही उसकी मजाक उड़ाते हैं जब हम आईश्मान भारत लॉंच करते हैं, तो कॉंग्रेस और उसके साथ इसमें रोडा अटकाते हैं, जब हम गरीबों के लिए घर बनाते हैं, तब कॉंग्रेस और उसके साथ इसमें रुकावटे डालते हैं, जब हम गरीबों तक नल से जल पहुंचाते हैं, तो कॉंग्र ऐसी सभी पार्टियों, ऐसी सभी पार्टियों को आज गरीबों ने चेतावनी दी है, सुधर जाएए, सुधर जाएए, वरना जनता आपको चुन-चुन करके साफ कर देगी. आज ऐसी पार्टियों के लिए सभख है, कि केंद्र सरकार की गरीब कल्यार की योजनाओं, और उनके लिए भेजे जहराए फंड के बीच में, आने की कोशिश मत करो, यह जनता का आदेश है, वरना, जो बीच में आएगा, उसे जनता हटा देगी. लोग तंत्रगहित में, मेरी कॉंगेरेस और उसके साथियों को, नम्रता पुर्वक सला है. क्रुपा करके, ऐसी राजनिती न करें, जो देश विरोधी ताकतों को बल दें, जो देश को बांटना चाहते हैं, ऐसे लोगों को मजबूती दें, जो देश को कमजोर करने वाले विचारों को गती दें. साथियों, आज भारत की अर्थे ववस्ता का, हर पहिया, पूरी गती से घूम रहा है. कुछ लोग कह रहे थे, कि विश्व में मंदी का आशर भारत पर पड़ेगा, लेकिन भारत ने, हर आकलन से कहीं बहतर प्रदर्शन किया. आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विक्सिद होती आर्थिक ताकत है, आज भारत का आत्मविश्वास, भारत के लोगों का आत्मविश्वास, अभुत पूर्वस्तर पर है. आज भारत में, आज देश में रिकॉर्ड GST कलेक्शन हो रहा है, कुरुशी उत्पावन के नए रिकॉर्ड बन रहे है, भारत के शेर मार्केट पर बरोसा चरम पर है, आज भारत के निर्यात के नए रिकॉर्ड बन रहे है, UPI टांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे है तेहारों में खरीद के नए रिकॉर्ड बन रहे है गाडियों की सेल के नए रिकॉर्ड बन रहे है आज बारत में सिमेंट प्रोडक्शन बढ़ रहा है कोईला प्रोडक्शन बढ़ा है आज बारत में स्टील उत्पादन बढ़ा है बिजिली उत्पादर बड़ा है दुनिया भर की कंपनिया भारत में बेनिफेक्टरिंग के लिए आतूर है हवाई आता करने वालों के संख्या उच्छतम सर्पर है होम लोन की में भी उस सेक्टल में भी बहुत अधिक वुर्थी देखी जा रही है साथियों आज भारत का फिजिकल इंट्रासेक्टर पूरी तरह से ट्रांस्फरम हो रहा है आप देखिए चारों तरफ एक्सप्रेस वे का इंडिस्टियल कोरिडोर का जाल बिश रहा है भारत की रेल आज अपने ट्रांस्फरमेशन के सबसे बड़े दौर से गुजर रही है आज देश में नए रेल विश्टेंटर बन रहे है आधुनिक ट्रेने आ रही है गती नहीं है संकल्प नहीं है और मैं देश वाचु को कहना चाहता हूँ हर देश वाचु को कहना चाहता हूँ और मैं मेरे ट्रेक रेकॉर्ड के आधार पर कहना चाहता हूँ बड़ी मानदारी से कहना चाहता हूँ बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूँ आपके सपने आपके सपने मेरे देश वाच्यों आपके सपने वो मेरा संकल्प है आपके सपनों को पूरा करने के लिए जो मेरा संकल्प है वो मेरी साधना भी है, मेरी तफस्या भी है साथियों, भारत का डिजिटल इंफ्रस्टेक्टर दुनिया में स्रिष्थता की तरफ बढ़ रहा है भारत आज दुनिया में 5G नेटवर्क के मामले में अग्रेड़ी देश में पहुँच चुका है आज भारत में गाउं गाउं तक अप्टिकल फाइबर पहुँच रहा है आज देश के सोचल इंफ्रस्टेक्टर पर भी अबुत्पुर्व गती से काम हो रहा है हर गरीब को मुप्त राशन वाली योजना अगले 5 साल के लिए बढ़ा दी गई है भाजपास सरकार में 4 करोड गरीब परिवारों के पक्के गर बन चुके है हम हर गरीब परिवार को पक्की छत देने के संकल पकी के और तेजी से बढ़ रहे है घर-घर नल से जल यह भियान तेज गती से चल रहा है आज देश में रिकॉर्ड गती से नए अस्पताल बन रहा है है मेडिकल कॉलेज बन रहा है कॉलेज और युनिवर्सिटी की संख्या बढ़ रही है सात्यों आज भारत आगे बढ़ रहा है भारत का नागरी का आगे बढ़ रहा है भारत के लोग इस मोमेंटम को बनाय रखना चाहते हैं अब इससे पीछे नहीं अटनाया और पीछे हटना ये मोदी के तो कभी स्विकार नहीं हो सकता है भारत के लोग स्टैबिलिटी चाहते हैं स्थाहित्व चाहते हैं भारत के लोग विक्सित भारत की आत्रा को गती देना चाहते हैं मैं देश के प्रत्यक युवा को आवान करता हूँ वो विक्सित भारत का अमबेसडर बने वो विक्सित भारत के संकल्पों का नेत्रुत्व करे मैं भाजबा कायर करता हूं से भी कहूंगा प्रतेक भाजबा कायर करता हूं नमो एप पर जाएं और कम से कम दस लोगों को विक्सित भारत का एंबेसेडर बनाएं हमें आज एक ऐसी पीड़ी तेयार करनी है जिसका सपना हो विक्सित भारत जिसका संकल्प हो विक्सित भारत जिसकी साधना हो विक्सित भारत जिसका समर्पन हो विक्सित भारत साथियों विक्सित भारत के निर्मान के लिए ये बहुत जरूरी है कि कोई भी नागरिक, कोई भी नागरिक पीछे नहीं छूटे इन चुनावों मेंने लगातार कहा है कि हर लाभारती तक पहुँचकर भाजबा सरकार उसे सरकारी योजनाओं का लाब देगी इसके लिए केंद्र सरकार ने 14 नमंबर यानि जन जातिय गवरव दिवास यानि भगवान बिर्शा मुंडा की जनती से विख्सीद भारत संकल पर यात्रा शुरू की है योजनाओं से वंचित लोगों को जोडने के लिए सरकार खुद लोगों के दरवाजे पर दस्तक दे रही है जिन जेत्रों में यात्रा पहुंच रही हैं वहाँ लोग खुश्या मना रहे हैं कि मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी हमारे गाओं आ रही है मैं आज विजे के इस समारों से हर विजे भी कारकरताओं को सला दूँगा आगरे करूँगा अब आज से आपको मोदी की गारेंटी वाली इस गाड़ी के आगे आगे चलना है मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी देश की सफलनता की गारेंटी बनेगी और ये भी मोदी की गारेंटी है और आपको एक बात और याद रखनी है जहां जहां दूसरों से उम्मिद खत्ब होती है वहां से मोदी की गारेंटी शुरू होती है मेरे परिवार जनों विधान सबाचुनाव के नतीजों ने पोजिटिव एनर्जी का एक ऐसा प्रवाः शुरू किया है जिसे आज पुरा देश महसूस कर रहा है इस शक्ति ने विख्षीज भारत के लिए तयार हुई नीम को और मजबूत कर दिया है हमें ये उर्जा बनाए रखनी है हमें ये शक्ति बढ़ाते रहना है हमें एक सो चालीस करोर भारतियों के विश्वास को जगाए रखना है हमें जन जन को अपने साथ जोड़ना है हमें हर मन को समझना है हमें सब को साथ लेकर चलना है हमें हर एक को अमरित कान की विकास यात्रा का साथ ही बनाना है जो हमसे दूर है हमें उनके पाथ पहुंचना है जिने संदे हैं हमें उनमें भरोसा जगाना है भाजपा के काहर करताओं पर जिम्मेदारी और बढ़ गई है क्योंकि नकारात्मक शक्तियां अब तेजी से एक जुड़ होने का प्रयास करेगी देश को बांटने वाली ताकतें अभेडी चोटी का जोर लगाएगी समाज में खाई पैदा करने वाले हम नए मौके तलासेंगे हमें उन से मुकाबला भी करना है उनके फेक नेरेटिव को जवाब भी देना है लेकिन उससे बढ़कर हमें जनता के यकीन को बनाए रखना है साथियों उस्सा और उमन के इस वातावर के बीच मेरी आदत छूडती नहीं है तो मैं फिर यह तो करता ही रहता हूं क्यों में के मुल तह संगडन से निकला हूं तो स्वभाव मेरा जाता नहीं मैं आज पूरा दिन टीवी पे क्या चल रहा था मिचों से भी सतक रहना है बंगाल की खाड़ी से सटे तकी इलाकों में इसका प्रभाव पड़ सकता है केंद्र सरकार लगातार इस पर राज्य सरकारों से संपर्ग में है उनकी हर संबव मदद भी कर रही है मैं तमिलनाडू, पूरीचेरी, उडिचा और खास तोर से आंदर प्रदेश के भाजपा कारकरताओं से भी कहूंगा कि राज्य सरकार बले किसी भी दलकी हो प्रशाशन को पूरा साथ देना और यही एक समर्पीद भाजपा कारकरता के संश्कार होते हैं हमारे लिए दल से बड़ा देश है हमारे दिल से भी बड़ा हमारा देश वासी है साथियों सब के प्रयास से ही हमने अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते हैं मुझे देश की अमरुत पीड़ी पर भरोसा है हमारा लक्ष एक है साधना एक है, सपना एक है भारत विक्सित होकर रहेगा इसी भी समास के साथ मैं फिर एक बार सभी मत दाताओं का बिनंदन करता हूँ जो भी विजय हुए है उनको शुपकामनाई देता हूँ और हम सब मिल करके देश के सामान ने मानुई यासा अपने इक्षाओं को पूरा कर पाएं मैं आप सब कायर करता हूँ को आपके माध्यम से माधान में जो लोग मेहनत कर रहे थे उन सब को रजय से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की